हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं डोगा की कॉमिक ज़बरदस्त का दूसरा और अंतिम भाग। लेकिन बस के नीचे पहुँचे बगैर बस को बेकार भी नहीं किया जा सकता। और तभी वह अवस्था आ पहुँची, तभी वह व्यवस्था आ पहुँची जिसके लिए इंस्पेक्टर चीता ने कंट्रोल रूम से निवेदन किया था। हरी अप, ट्रक को साठ की गति से दौड़ाते हुए ट्रक के प्लेटफॉर्म को बस के दरवाजे के निकट लाओ और वो रास्ता बनाओ जिससे बस के यात्री ट्रक के ट्रक के प्लेटफॉर्म पर पहुँच सकें। हेलो कंट्रोल रूम, इस समय हम एयरपोर्ट जाने वाले नेशनल हाईवे पर हैं। बस को प्लेटफॉर्म से जोड़कर सभी यात्रियों को सकुशल उतार लेने की कोशिश जारी है। ओवर। और अब स्थिति ये थी, जल्दी करो, पंद्रह किलोमीटर लंबे इस रास्ते के खत्म होने से पहले ही सभी लोगों को बस खाली करनी है। ट्रक और बस एक निश्चित दूरी पर और समान गति से दौड़ रहे थे, जिनके बीच में बना हुआ था वह पुल। <clears throat> और इस समय उस पुल से गुजरते एक एक व्यक्ति की जान उस ट्रक और बस के ड्राइवरों के हाथ में थी। गति और स्टीयरिंग पर से हल्का सा नियंत्रण खो देने का अर्थ हर कोई भली भांति जानता था। डरो नहीं, डरो नहीं। और अभी वह अकेली ही पुल पार कर पाई थी कि गोली के धमाके के बाद गूंज उठा ट्रक के टायर का धमाका और बुरी तरह डगमगाया ट्रक पुल डगमगाया ट्रक पुल न जाने कितने टुकड़ों में बढ़ता चला गया, जो कि बस और ट्रक के बीच में बना था। अनियंत्रित ट्रक सड़क के किनारे बने पेट्रोल पंप की ओर इतनी तेज़ी के साथ घूमा कि किसी को भी कुछ भी सोचने समझने का अवसर नहीं मिला और ओफ, भागो भागो! भयानक अग्नि तांडव कर उठी वहाँ। अंगारों के समान सुलगती हुई, सुलगाती हुई इंस्पेक्टर चीता की निगाहें उस ओर घूम गईं। <laughs> नहीं इंस्पेक्टर, ये बस बयालीस आदमियों की मौत लेकर चली है। बयालीस तो मरेंगे ही। You bastard! चीख पड़ी मोनिका। भैया, मुझे इस पर शुरू से ही शक था, बम रखने में इसका भी हाथ है। ओह! मोनिका इंस्पेक्टर चीता को उसकी रहस्यमयी मुस्कान के विषय में बताती चली गई। और तब अचानक इंस्पेक्टर ने उस पर छलांग लगा दी, लेकिन अब तो इसने खुद अपना जुर्म स्वीकार कर लिया मोनिका। उस आपाधापी में एक गोली और चल गई और गूंज उठी ड्राइवर की चीख। बुरी तरह अनियंत्रित हुई बस, और तब कई हाथों ने दबोच लिया उसे। मारो इसे, इसी शैतान ने बम फिट किया है। भैया, ड्राइवर को गोली लगी है। उफ। लेकिन ड्राइवर ने तब तक भी स्टीयरिंग पर से अपना नियंत्रण न हटने दिया था। आह इंस्पेक्टर साहब, आह मैं आह बस मैं चलाऊँगा ड्राइवर, बस मैं चलाऊँगा, और तुम्हें भी कुछ नहीं होगा, तुम अच्छे हो जाओगे। इंस्पेक्टर चीता ने अपनी उस कामयाबी की सूचना कंट्रोल रूम को दी और इंस्पेक्टर चीता इतनी जल्दी नहीं हारेगा सर, प्लेटफॉर्म की पुल वाली योजना पर एक बार फिर काम करना होगा, क्योंकि चलती बस से बम को बेअसर करने की कोई और सूरत दिखाई नहीं पड़ रही।
और तभी वायरलेस सेट पर गूंज उठी वह शक्तिशाली आवाज़। सूरत है इंस्पेक्टर चीता, सूरत है। डोगा? ये आवाज़ तो डोगा की है। हाँ इंस्पेक्टर चीता, मैं डोगा ही बोल रहा हूँ। सांड वाली घटना के तुरंत बाद एक जुर्म करना पड़ा मुझे। फायर ब्रिगेड की एक गाड़ी चुराई मैंने। इसी के वायरलेस सेट पर तुम्हारा हर संदेश सुनता रहा हूँ मैं। उसी के आधार पर मैंने अपनी योजना पर काम करना शुरू कर दिया है। और इस समय मैं उसी फायर ब्रिगेड की गाड़ी से बोल रहा हूँ, इंस्पेक्टर चीता। मुझे देखना चाहते हो तो गर्दन को दाईं ओर घुमाने का कष्ट दो। उफ, डोगा तुम? बेहद गंभीर स्वर में क्या उठा डोगा। इंस्पेक्टर चीता, इस समय बस के ठीक नीचे बम फिट को, इस समय बस के ठीक नीचे फिट बम को विफल करने की सोच कर आया हूँ मैं, और पूरी तैयारी के साथ। लेकिन ये तब तक मुमकिन नहीं जब तक इस गाड़ी में मौजूद ये फायरमैन मेरा साथ ना दें। विश्वास और उत्तेजना भरे शब्दों के साथ चीख पड़ा इंस्पेक्टर चीता। वही वही करो जो डोगा कह रहा है। ये मेरा हुक्म है, इंस्पेक्टर चीता का हुक्म है। सुना। और तब डोगा के निर्देशानुसार फायर ब्रिगेड की उस गाड़ी को बस के आगे निकाल लाया ड्राइवर और उस बीच डोगा स्वयं पहुँच गया ड्राइविंग केबिन की छत पर। घबराओ नहीं, मेरा हाथ थाम लो। फायर ब्रिगेड की गाड़ी के स्पूल पर पाइप के स्थान पर एक मोटा बिजली का तार लिपटा था। तुम्हारा नाम रामकिशन है ना? हाँ हाँ। ये करना क्या चाहता है? डोगा ने वहीं रखी वह छोटी व विचित्र ट्रॉली निकाल कर हुक से जोड़ दी फिर। देखो रामकिशन, बस में बयालीस लोग हैं, जिन्हें इस समय हमारी ये कोशिश बचा सकती है। मैंने इस तार को उस ट्रॉली में कसकर बाँध दिया है। डोगा की बात को अच्छी तरह से समझने के अलावा उसके मुँह से कोई शब्द ना फूट रहा था। डोगा ने ट्रॉली को इंस्पेक्टर चीता के देखते देखते नीचे सड़क पर उतार दिया। उफ, ये करना क्या चाहता है? उफ, ये तो सरासर आत्महत्या पर उतारू है। डोगा क्या करने जा रहा था ये सोचकर इंस्पेक्टर चीता के तिरपन कांपे जा रहे थे। समस्त आवश्यक औजारों की बेल्ट को छाती पर बांधने के बाद ट्रॉली पर आकर लेट गया डोगा। रामकिशन, स्पूल को कसकर पकड़ कर रखना। तार उतना ही घुलना चाहिए जितनी मुझे ज़रूरत है, वरना सारी योजना की धज्जियाँ उड़ जाएँगी। धाड़ धाड़ बज, धाड़ धाड़ कर बज रहा था रामकिशन का हृदय। तार को धीरे धीरे छोड़ो रामकिशन। पसीने से लथपथ हो चुके रामसिंह, रामकिशन का गला सूखने लगा था। इंस्पेक्टर चीता की ओर देखकर मुस्कुराया था जालिम। इंस्पेक्टर चीता, कोशिश इंसान के हाथ में है और यही मैं कर रहा हूँ। धन्य है। धन्य है वो माँ, जिसकी कोख से तुमने जन्म लिया डोगा। कम ना हो पा रही थी मोनिका के चेहरे से नफरत। इंस्पेक्टर चीता के मुँह से डोगा की प्रशंसा में निकले हुए शब्द बेचैन कर रहे थे उसे। और इंस्पेक्टर चीता का हृदय धक से धड़क कर बस, डोगा बस के नीचे समा गया।
बस के बोनट के आसपास के हटे पत्थरों से डोगा की आवाज़ सुनाई पड़ी चीता को। इंस्पेक्टर चीता, बम मिल गया। बम स्पीडोमीटर से कनेक्ट है और मैं उसे बेकार करने की कोशिश करता हूँ। संभल कर डोगा, संभल कर। इधर कसकर स्पूल को पकड़े हुए खड़ा था रामकिशन। फायर ब्रिगेड गाड़ी के ड्राइवर को गति व स्टीयरिंग पर नियंत्रण के सख्त निर्देश थे। उफ, सड़क पर वह गड्ढा कहीं टायरों की रेंज में तो नहीं। इंच भर भी गाड़ी को इधर उधर करने का अर्थ वो समझता था। और इधर डोगा के हाथ छेड़खानी कर रहे थे इन तारों से। पहले बम को डिफ्यूज, पहले बम को फ्यूज करना होगा, अन्यथा स्पीडोमीटर से डिस्कनेक्ट होते ही बम फट जाएगा। गोलियाँ, गोलियों, बारूद और बमों के बीच पले हुए, पले बड़े हुए डोगा के लिए भी पहले इस, इस नए बम को समझना आवश्यक था। और तभी ज़बरदस्त झटका खाया ट्रॉली ने, क्योंकि गड्ढा ट्रॉली के रास्ते में आ गया था। उफ! इस झटके से काँप गए रामकिशन के हाथ और तार झटके के साथ कुछ फुट और खुल गई। उफ, नहीं! परिणाम बेहद भयानक निकलने वाला था। ट्रॉली बस के अगले और पिछले पहियों के बीच में लहरा रही है और अगर अब एक फुट तार भी और खुला तो लेकिन रामकिशन तीन फुट तार को वापस स्पूल पर लपेटने में सफल हो गया। लेकिन फायर ब्रिगेड गाड़ी के उस एक और झटके ने दहला दिया इंस्पेक्टर चीता को भी। डोगा डोगा कहाँ हो तुम? आवाज़ दो डोगा। मोनिका, डोगा को देखो। डोगा यहाँ से दिखाई नहीं पड़ रहा भैया, केवल वह तार इधर होता दिख, इधर उधर होता दिख रहा है। बुरी तरह थरथराए खड़े रामकिशन के हाथ उस नए झटके के कारण स्पूल पर से उखड़ गए थे और खुलता चला गया था तार। लेकिन इस बार ज़बरदस्त फुर्ती दिखाई थी डोगा ने। डोगा वह कोशिश बंद कर दो, क्योंकि इस सड़क पर जगह जगह गड्ढे हैं। इंस्पेक्टर चीता के चिल्लाने के स्वर डोगा के कानों में पड़ रहे थे और सचमुच अब डोगा भी समझ गया था कि वह योजना फेल हो चुकी है। बम को निष्फल करने के लिए अगर मैंने टंकी में धसे पेचकस से हाथ हटाया तो ट्रॉली मुझे किसी भी पहिए के नीचे ले जा सकती है और कोई भी गड्ढा कैसी भी मुसीबत खड़ी कर सकता है। मोनिका, डोगा को ऊपर लाने में उसकी मदद करो। और उसी क्षण बस के पिछले पहिए के नीचे आकर चूर चूर हो गई वह ट्रॉली। डोगा भी पहुँच गया था बस के अंदर। उफ डोगा, तुम्हारी ये कोशिश सरासर पागलपन और आत्महत्या की कोशिश थी। बयालीस जिंदगियों के प्रश्न के सामने डोगा की ज़िंदगी और मौत का प्रश्न ही कहाँ उठता है, इंस्पेक्टर चीता। अब हमें सोचना यह है कि इस बस के यात्रियों को कैसे बचाया जाए। फ्यूल इंडिकेटर, जिस पोजीशन पर उसे देखकर लगता है कि कुछ देर बाद तबाही निश्चित है। अब एक ही रास्ता है। लेकिन डोगा, तुम्हारे कपड़ों से डीजल की गंध आ रही है। डीजल? डीजल, हाँ, नीचे डीजल की टंकी में छेद हो चुका है। शहर में कोई निश्चित स्थान चुना जाए जहाँ सड़क के किनारे रेत बिछा दी जाए और वहाँ यात्रियों को कुदाया जाए। हम्म वह भी करके देखता, देखते हैं। मैं कंट्रोल रूम में मैसेज भेजता हूँ।
और इस काम के लिए चुन लिया गया महानगर के, महानगर की सड़क नंबर बीस को। जल्दी करो, सड़क के किनारे पर रेत की इतनी मोटी परत बिछाना कि किसी यात्री को चोट ना पहुँचे। और ठीक पंद्रह मिनट बाद वहाँ पहुँचना था M L T one thousand को। इधर डोगा की आँखों में उतरा हुआ था खून और एक हाथ ने उखाड़ दिया था युवक का एक कान व दूसरा हाथ जमा हुआ था उस युवक की गर्दन पर। याद रख, इंस्पेक्टर चीता कानून की बेड़ियों से बंधा है, मगर मैं चाहूँ तो पल भर में तेरी गर्दन तेरे कान की तरह उखाड़ कर रख सकता हूँ। बुरी तरह आतंकित हो चीख उठा वह। डोगा की क्रूर हरकत ने मोनिका के दिल में जमे नफरत के पाँव और मज़बूत कर दिए थे। बता, ये बम बस में किसने और क्यों लगाया है? ज़बरदस्त है उसका नाम। ज़बरदस्त के बारे में सब कुछ बकता चला गया युवक। रखते में उठा योग डोगा का चेहरा। ओह तो इस बम के आतंक से सुते हुए चेहरों की फ़िल्में बनाकर वो आतंकवादियों को भेजेगा, ताकि उनसे स्पीड बम के भारी ऑर्डर प्राप्त कर सके। लेकिन अब इसका उल्टा होगा। ज़बरदस्त के भयानक अंत की फ़िल्म अब मैं शूट करूँगा, जो कि सबक होगी मानवता की जिंदगियों से खिलवाड़ करने वाले दूसरे अपराधियों और आतंकवादियों के लिए। और फिर उस स्पॉट पर एक एक करके कूदते चले गए सभी यात्री। कूदो, जल्दी कूदो! रेत पर गिरने के कारण सकुशल रहे यात्री। हाँ, घायल होने के कारण ड्राइवर को अवश्य अवश्य कष्ट हुआ था। मोनिका, ओफ, डोगा। और फिर स्टेयरिंग को हल्का सा टर्न देने के बाद कूद गया चीता भी। कम हुई बस की गति और सड़क से उतरने के बाद भीषण विस्फोट हो गया उसमें। बयालीसवें यात्री उस कैमरे वाले उस युवक को बस से कूदने की मोहलत नहीं दी थी डोगा ने। चलती फिरती आग की वह मीनार उस ढाबे में घुसती चली गई। इधर इंस्पेक्टर चीता ने निगाहें ऊँची की। वह जा रहा है डोगा। ये अब सीधा ज़बरदस्त के पास पहुंचेगा। ज़बरदस्त। <laughs> जगह जगह फ़िल्म शूट करते मेरे करते मेरे आदमियों से शानदार रिपोर्ट्स मिल रही हैं। मुझे स्पीड बम की सफलता की। मैं जानता हूँ कि इस बार डोगा भी असफल होगा। <laughs> हारेगा डोगा स्पीड बम से। ज़रूर हारेगा ज़बरदस्त। डोगा एक दिन केवल मौत से हारेगा। कौन है? सामने आओ। डोगा? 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 ज़बरदस्त। तेरे पाप की इस लंका को आज जलाकर खाक होना, जलकर खाक होना है। और वो देख, वो मूवी कैमरा, यह सारे दृश्य शूट कर रहा है। डोगा ने उसे ला, घूंसों और लातों पर रख लिया था। और तब डोगा के हाथ में दिखाई पड़ा वह टाइम बम। ज़बरदस्त। ये टाइम बम अपने नाम के अनुरूप ज़बरदस्ती है। तूने एम एल टी थाउज़ेंड में स्पीड बम का जो आतंक निर्दोष लोगों पर बरपाया, वह अब मैं तेरे चेहरे पर देखूँगा। और तू इस बम को खोल नहीं पाएगा। ज़बरदस्त, क्योंकि तेरी उंगलियों को तो मैंने अपने, उंगलियों को तो मैं अपने साथ ले जाऊँगा। डोगा ने ऑन कर दी टाइम बम की घड़ी।
और मुड़कर चल दिया जालिम उसकी आँखों में हिंसक भाव अब ना जाने कहाँ गायब हो गए थे। नहीं, मुझे बचा लो डोगा। पलट कर अब कहाँ देखना था उसने। चीखता हुआ भीड़ भरी सड़क पर निकल आया ज़बरदस्त। मुझे बचाओ, मेरी छाती पर टाइम बम बंधा है। भागो, बम फटने वाला है। और फिर ज़बरदस्त धमाके के साथ ही फट गया बम। मांस व खून के लोथड़ों में बदलता चला गया ज़बरदस्त का जिस्म। इसी पल वहाँ पहुंचकर रुकी थी इंस्पेक्टर चीता की जीप। और आखिर डोगा अपना काम करके निकल ही गया। हटो हटो पीछे, ये ज़बरदस्त है। बस में स्पीड में मिसी जालमी ने फिट किया था, दूर हट जाओ। और अब इंस्पेक्टर चीता के करने के लिए बची थी केवल पुलिस कार्रवाई। समाप्त। चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं डोगा की अगली कॉमिक्स डो निशाना दिल पर। तब तक के लिए धन्यवाद।